दोस्तो अच हम बात करने वाले हैं इंडियन बैंक स्टॉक के बारे में तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट के अगर मैं बात करता हूँ करीबन 10% की तेजी स्टॉक में देखने को मिली 409 रुपे सी पैसे पर क्लोजिंग हमें स्टॉक ने बना कर दिखाई वही थ्रियावर चार्ट के अगर मैं बात करता हूँ तो एक शांदार रैली स्टॉक में जारी है अगर यही तेजी कंटिन्यू रहती है तो आने वाले ट्रेडिंग सेशन्स में जो टारगेट स्टॉक अचीव करेगा वो है 425, 450 यहां तक की 475 रुपीज तक के टारगेट भी इंडियन बैंक अचीव कर सकता है तो अगर आपके पोटफोलियो में इंडियन बैंक शामिल है कंटिन्यू होल्ड करें और यहां पर फ्रेश बाइंग का मौका भी स्टॉक बना रहा है तो बिलकुल बाइंड करके चल सकते हैं इंडियन बैंक स्टॉक को तो यही स्ट्रेटजी आपको उपनानी है वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद